श्रोताओ नमस्कार। आकाशवाणी के क्षेत्रीय समाचार एकांश जम्मू के महिला सुरक्षा संबंधी मासिक कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं आपका मेज़बान जगमोहन शर्मा और आज मेरे साथ जो मेहमान हैं उनका नाम है एडवोकेट सुप्रिया चौहान। सुप्रिया जी, आज के इस कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया जगमोहन जी आपका बहुत शुक्रिया।
जी, और आज अपने सुनने वालों को हम बता दें कि जो विषय है वो है कार्यस्थलों पर महिलाओं की सुरक्षा, Women Safety At Work Place. मैं चाहूँगा कि सबसे पहले आप हमारे सुनने वालों को ये बताएं कि महिलाओं की सुरक्षा वर्क प्लेस पे, इससे हमारा क्या अभिप्राय है, इसका क्या मतलब है?
जगमोहन जी, आप चौदह पंद्रह दो हज़ार चौदह पंद्रह तक अगर आप आंकड़े देखेंगे तो टोटली एम्प्लॉयमेंट होती थी उसमें सेवेंटी टू एटी परसेंट जो प्रपोर्शन थी वो मेन की थी।
जी।
It was male centric. अगर जो डोमिनेंस थी वो आदमियों की थी और जो औरतें थी वो पंद्रह बीस परसेंट जो वर्किंग विमेन थी।
जी। जी।
ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आया? आप देखेंगे अगर भारत का संविधान देखेंगे आप तो भारत के संविधान में कुछ डीपीएसपीज हैं, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं, जिनको बाद में एज अ फंडामेंटल राइट की तरह इनकॉर्पोरेट किया गया because of some legislations, because of some rulings of the Supreme Court.
जी।
हुआ ये कि वहाँ ये दिया गया कि अगर कोई भी औरत या कोई भी आदमी किसी वर्क प्लेस पे काम करता है तो आपको उसको सूटेबल वर्किंग कंडीशंस देनी है, आपको उसको बराबर की तनख्वाह देनी है।
जी हाँ।
तो ये इस पे डेलिब्रेशंस उस वक्त भी हुई जब भारत का संविधान बना। लेकिन आपको पता है जो कानून है ना वो एक इवॉल्विंग फीचर है। वो कानून कब बनता जाता है? जब कोई नई घटनाएं आती हैं, जब नए नए सर्कमस्टांसेस आते हैं, सिचुएशंस डेवलप होती हैं ना।
जी। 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 और ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कानून में अमेंडमेंट्स होती हैं, चेंजेस होती हैं एज पर नीड।
एब्सोल्युटली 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 92 में एक विमेन डेवलपमेंट फोरम की जो वर्ल्ड बैंक फंड फंड कर रहा था, एक एनजीओ थी, उसकी एक आशा वर्कर थी, उनका नाम था भंवरी देवी।
जी।
वो राजस्थान के विभिन्न विभिन्न विलेजेस में गई। उन्होंने कहा कि मैं लोगों को जागरूक करूंगी क्योंकि वहाँ पर फीमेल फीटिसाइड बहुत ज़्यादा था, वहाँ पर हाइजीन की प्रॉब्लम थी गर्ल्स की, बाहर नहीं निकलने देते थे, एजुकेशन की प्रॉब्लम थी, लिटरेसी थी।
जी।
तो वो एक वर्कर थी, उन्होंने जब उनको एक वर्ल्ड बैंक ने, वर्ल्ड फोरम ने काम दिया तो उन्होंने कहा ठीक है मैं ये टेकअप करती हूँ, मैं गाँव में जाऊंगी और लोगों को अवेयर करूंगी। जब वो गाँव में गई तो जब गांव के कुछ मोजवान थे जिनको लगा कि अब now she is trying to infringing इस गांव के कल्चर को, अब ये इस गांव की लड़कियों को पढ़ाएगी, ये अब इन इस गांव की लड़कियों को हाइजीन देगी, सैनिटेशन देगी, ये सिखाएगी कि साफ कैसे रहना है आपके मेंस्ट्रुएशन डेज में, अब आपको बाहर कैसे निकलना है, पढ़ाना है, अपने हकों को बताना है।
जी। जी। जी।
तो उन सबको ना दे ऑल गैंग्ड अप। उनको लगा नहीं अब इसको मज़ा चखाना पड़ेगा।
जी।
तो what they did is one fine night उन they all they all catch hold of her, उन सब ने उसको पकड़ा and they committed gang rape on her.
In order to tell people कि देखो अगर कोई ऐसी औरत और भंवरी जैसी होगी तो ये हश्र होगा।
जी।
पूरे हिंदुस्तान में ह्यू एंड क्राई हो गई, एनजीओज आ गई, तो एक एनजीओ सामने आई विशाखा, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का दरवाजा खटखटाया और बोला कि आप देखिए ये क्या हो रहा है। एक लड़की जो नाइन्टीज में जागरूक होकर जिसने अपने ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी समझी और वो लोगों को जागरूक करी, and she has met such a fate. Then Supreme Court came to the rescue and issued some guidelines. वो मुझे याद है तेरह अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे की शायद गाइडलाइंस है। फिर सुप्रीम कोर्ट ने ये देखा कि नहीं, अभी भी जो कंपनीज है, जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट खुद वो भी इनकॉर्पोरेट नहीं कर रही इन रूल्स रेगुलेशंस को, तो फिर एक ज़रूरत पड़ी फुल फ्लेज कानून लाने की।
जी। जी हाँ।
वो ये दो हज़ार तेरह का कानून है जिसको पॉश एक्ट कहते हैं, sexual prevention of sexual harassment at work place.
जी। ये तो हुई बैकग्राउंड की किस तरह how did this act came into existence और उसकी ज़रूरत क्या क्या पड़ी।
जी बिल आया, absolute एब्सोल्यूट
अब मैं पूछना चाहता हूँ कि ऑफिसेज़ में और दूसरे भी जगह जो हैं, फैक्ट्रियाँ हैं, वहाँ पर महिलाएं काम करती हैं, तो वहाँ जब हम बात करते हैं वुमेन सेफ्टी की, तो वुमेन को सुरक्षित एटमॉस्फेयर प्रोवाइड करना, उसमें क्या-क्या आता है और वुमेन हैरेसमेंट जो है उसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं?
जी बिल्कुल। जगमोहन जी, सेक्सुअल हैरेसमेंट अगर हम देखें, कोई भी आपके साथ फिजिकल कांटेक्ट करता है, कोई भी एडवांसेस जो आप नहीं चाहते कि कोई आपके पास आए आपको बोले, बहुत सारे हमारे पास कंप्लेंट्स आती हैं कि भाई हम गए तो हमें बॉस ने कहा नहीं तुम इतनी दूर क्यों बैठी हो, पास आके बैठो।
जी। पास आके बैठो।
अननेसेसरी टचेस, अननेसेसरी एडवांटेजेस। आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है, मज़ा है, रात को दो बजे मैसेजेस करो, आ, डिलीशन का भी ऑप्शन है, जब किसी ने नहीं पढ़ा या किसी को बुरा लगा तो डिलीट भी कर दो।
जी। जी हाँ। जी हाँ।
So these all amounts to sexual harassment. Demand करें आप किसी को, रिक्वेस्ट करें for any favours, sexual favours, making sexually coloured remarks, आप किसी को अजीब से बात करें जो आपको लगता है एक सीरियस तो है लेकिन आपको लगे कि no it's not respectable.
जी। Yes.
If if you are appreciating somebody that you are beautiful, it's okay, but if you are making a sexually coloured remark, a female gets to know.
Yes. Yes. Ji.
Then showing pornography, या आप किसी को पोर्नो कुछ भी आप अश्लील चीज़ें दिखा रहे हैं, that amounts to sexual harassment.
hmm, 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 hmm. ji.
कोई भी ऐसा जो एक औरत के जहन को अच्छा ना लगे, it's not about touching anybody, it's not about raping anybody, it's about जुबान से कोई ऐसा लफ्ज़ भी निकालना जो आपको नहीं पसंद हो, जिससे आपकी आपको लगे इंटेग्रिटी, आपकी क्रेडिबिलिटी या आपकी जो आपका ज़मीर है, जो आपका दिमाग है, उसको कहीं ना कहीं वो डिस्टर्ब करे, इट इज़ सेक्सुअल हैरेसमेंट.
जी। जी। जी।
सबसे बड़ा दायित्व बनता है एम्प्लॉयर का।
जी।
जो एम्प्लॉयर है, क्या वो गवर्नमेंट, क्या वो प्राइवेट, क्या वो सेमी गवर्नमेंट, क्या वो एनी शॉप इवन, कहीं भी, उन सबका दायित्व है कि सबसे पहले उन्होंने कुछ रूल्स और रेगुलेशंस को एक्सप्रेस्ड दिखाना है कि मैं इस जगह का मालिक हूँ, इस ऑर्गेनाइजेशन का, इस गवर्नमेंट डिपार्टमेंट का, सो ये मेरे स्टैंडिंग ऑर्डर्स हैं, ये मेरे रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं जो डील करते हैं sexual harassment at work place.
जी। ऑर्गेनाइजेशन का या संगठन का मालिक हूँ।
अगर वो नहीं है, that person will be liable to misconduct. Thereafter जब आपने वो कर दिया, और अब जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस है ना जगमोहन जी, उनको इन वाली रूल्स को, क्योंकि अल्टीमेटली औरत सेम, रूल सेम, ऐसा तो नहीं है कि एक डिपार्टमेंट बोले कि इतनी सी बात सही है और दूसरा डिपार्टमेंट बोले इतनी बात सही नहीं है।
जी। जी।
So these are, they are all same look alike rules. यही इनकॉर्पोरेट करना है in the form of standing order by the private bodies. फिर वो क्या करते हैं कि जब ये एक्सप्रेस कर लिया, सबसे अहम जो इस पूरे पॉश का एक ब्रेन कहेंगे, हार्ट कहेंगे, that is ICC, Internal complaint committee.
hmm, hmm, hmm. ji. जी हाँ।
तो 2013 में जैसे ये लॉ बना, साथ ही हमारे सुप्रीम कोर्ट ने अपनी एक जेंडर सेंसिटाइजेशन और इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी बनाई, first to make.
Ji.
Thereafter it is mandatory on every organisation to have this committee. अगर नहीं है तो उनको एक लोकल कमेटी बनानी पड़ती है जब तक वो आईसीसी ना बने। अब उसमें जो उसकी इंचार्ज होती है आईसीसी की, एंड इट इज मैंडेटरी, कोई ये नहीं बोल सकता हमने क्यों नहीं बनाई, हमें बनानी है, एक्ट कहता है मैंडेशन है, नहीं बनाओगे तो you will be penalised, the employer will be penalised.
जी। okay.
अगर प्राइवेट है शायद लाइसेंस रद्द हो जाए, अगर, अगर, अ, गवर्नमेंट है तो मिसकंडक्ट में होंगे, एंड you know कि sometimes criminal misconduct leads to termination of everything.
Ji.
So ये जो चीज़ें हैं, फिर आपने अपनी जो विमेन, अ, एम्प्लॉयज़ हैं उनको अवेयर करना है कि भैया ये प्रोविजन तो है, लेकिन इसको तभी यूज़ करना है जब तुम्हें लगता है कि हैरेसमेंट है।
जी।
इसलिए नहीं यूज़ करना कि अगर किसी आदमी की प्रमोशन रोकनी है, किसी आदमी को आपने सुपीरियर नहीं होने देना, किसी आदमी के साथ किसी और की रंजिश है and you are being planted because you are a woman, तो आपने ये नहीं करना। उसके भी, अ, पीनल एक्शंस हैं।
जी।
जो औरत इसको मिसयूज करती है उस पर भी पीनल एक्शन है। जबकि आप देखेंगे डीवी, डोमेस्टिक वायलेंस और मेंटेनेंस में नहीं है कोई penal action, but this legislation has a penal action on the abuser जो गलत यूज करता है। जैसे ही आपने ये कर दिया तो अब आपके साथ कोई भी इंसिडेंट हुआ है सेक्सुअल हैरेसमेंट का, उस इंसिडेंट के 3 महीने के within you have to make a complaint to the ICC.
okay. Ji.
ICC में 3 लोग होंगे मेन, पहली चेयरपर्सन होगी जो औरत होगी, और प्रेफरेबली वो सीनियर मोस्ट अधिकारी जो होंगी अनबायस्ड होंगी। अगर वो बायस्ड हैं तो फिर then this has no purpose at all. हम खुद देखते हैं पॉश में इंक्वायरी होती है किसी आदमी के खिलाफ, और जब हम रिपोर्ट पढ़ते हैं उस आदमी को, उस आदमी को बाइज्जत बरी किया जाता है, डिस्पाइट आपके पास व्हाट्सएप कॉन्वर्सेशन है कि रात को आपको 12 बजे कोई मैसेज कर रहा है, 1 बजे कोई मैसेज कर रहा है बिना मतलब के, और पॉश इस तरीके से मैनिपुलेट कर कर रिपोर्ट दे देता है लास्ट में और उसको बाइज्जत बरी कर देता है, और ये बोलता है कि हमने इंक्वायरी की थी, जो भी एम्प्लॉयज़ हैं, जो भी पीयर्स हैं, फ़ोन के ऊपर उन्होंने फ़ोन नहीं उठाए।
जी। रिपोर्ट कुछ और ही होती है। जी। जी। ओह!
इतनी सीरियस एलिगेशंस, इतना सीरियस नेचर ऑफ एलिगेशन, आप खुद समझते हैं बहुत सारी वीक पर्सनालिटीज़ होती हैं जिनको कुछ कहा जाता है, दे गो इन डिप्रेशंस।
I have seen people they kill themselves कि मुझे किसी ने कैसे छू लिया, मुझे किसी ने कैसे बोल दिया, मुझे कैसे किसी ने देख लिया। सो, यहाँ जो आईसीसी है ना, यहाँ जो पॉश कमेटी होगी ना, जो इसको आईसीसी कमेटी होगी जो पॉश के अंदर काम करेगी, वो उसकी ना उसको सीरियस होना ज़रूरी है।
जी। अब यहाँ पर मेरा सुप्रिया जी एक सवाल है कि मान लीजिए ये जो आईसीसी है, ये कमेटी है इंटरनल, अगर ये काम नहीं करती, किसी महिला के साथ दुर्व्यवहार है, उसके साथ हरासमेंट उसकी हो रही है, उसकी कमेटी एक्शन नहीं लेती, जिस तरह से आपने बताया कि रिपोर्ट ही कुछ अलग होती है, तो then where should one go, उसे कहाँ जाना चाहिए, उसके लिए क्या रास्ता है दूसरा?
जी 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 जी। देखें, इसमें अपील का प्रोसीजर है। आईसीसी का नेक्स्ट अपीलेट अथॉरिटी है, वो जा सकता है। और that person जो एम्प्लॉयर है, जो चेयरपर्सन है, if that person is not, like I am saying, I am doing a case in high court, I am I before that, now तो we have CAT, before that it was high court only. So एक डिपार्टमेंट, जब वो डिपार्टमेंट की आईसीसी ने कोई रिपोर्ट दे दी और वो रिपोर्ट हमारे फेवर में नहीं है, then we have a option to challenge that report before the forum. लेकिन आप देखें जगमोहन जी, वो भी हैरेसमेंट है।
जी।
एक तो आपके साथ सेक्सुअल हैरेसमेंट हुई, रिपोर्ट आपके खिलाफ आई, उसके बाद आपकी सुनेंगे नहीं। यूजुअली आपने वही देखा है जहां एम्प्लॉयज या तो सही काम कर रहे हैं, तो जो एक गैंग है जो उसको काम नहीं करने देना चाहता वो उसको रोकता है, फिर वो उसको कहीं ना कहीं से अगर वो लगता है औरत के हाथ काबू नहीं आ रही तो उसको आदमी उसके पीछे छोड़ दो।
जी।
तो कहीं ना कहीं जो हैरेसमेंट है ना, उसके ऊपर फुल स्टॉप वही लगा सकते हैं जो वहां के एम्प्लॉयज हैं।
जी।
जब वो रिपोर्ट हाई कोर्ट में आई, जब वो रिपोर्ट कैट में गई, तो कैट ने देखा कि ये कौन सी इंक्वायरी की है तुमने, फोन पे तुम इंक्वायरी करते हो और रिपोर्ट, आपको मैं कहूंगी कि उन्होंने ये लिखा है कि when we called up the colleagues of the person, victim, complainant, they did not receive and hence we हम एक्सॉनरेट कर रहे हैं जिस बंदे के खिलाफ एलिगेशंस हुई थी।
They didn't receive, they didn't receive.
So this is the mindset of a person. देखें, ultimately I need the people of the ICC, the people who are all associated with this, they need to be sensitized, they need to be aware कि जो तुम जिस काम में तुम्हें डाला गया है, इसका आपको पता होना चाहिए कि इसका किसी के साथ क्या रिलेशन है।
किसी पर क्या असर पड़ सकता है, किसी की जिंदगी पर।
एब्सोल्युटली। और और जब आप ये नहीं करते हैं तो they are liable to the appellate authority, that person can go and then person can file a misconduct application also that that the so and so member is not behaving in a proper way. So remedy of appeal is there.
जी।
जी
तो ये कुल मिलाकर बात ये हुई कि महिलाओं की सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए कानून तो है, कानूनी प्रावधान तो हैं, लेकिन उसके साथ साथ हम चाहे हम एक दफ्तर में काम कर रहे हैं या किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं या फिर एक छोटी सी छोटी दुकान, हम उसके मालिक होने के नाते हमें अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस बतानी है। जैसे अपने एम्प्लॉय को हम कहते हैं कि आपको समय पर इतने बजे आना है, नहीं तो पैसे कटेंगे। और उसी तरह किस तरह से व्यवहार करना है, किस तरह से दूसरों के साथ पेश आना है, वो भी हमें वेल डिफाइन करना पड़ेगा। एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते?
जगमोहन जी। जगमोहन जी, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है कि जिसके साथ ये हादसा होता है उसके लिए मॉनेटरी प्रोविजन भी है, उसके लिए एक रिड्रेसल तो है ही है कि जो उसका अब्यूज़र है, जिसने उसको हरास किया है, उसके खिलाफ एक्शन होगा, but there is a provision of financial assistance to the lady also.
जी। जी हाँ। जी।
उसको कंपनसेशन मिलती है, डिपार्टमेंट देगा, एंड that is अब सम टू बी पेड। उसके पांच डिफरेंट हेड्स हैं, जो उसने मेंटल ट्रॉमा फील किया है, जो उसके कैरियर में लॉस है, जो उसके मेडिकल एक्सपेंसेस होंगे, जो उसकी इनकम और फिनेंशियल स्टेटस है उसको देखकर उसको कंपनसेशन देनी है, और जो लमसम देखना है कि क्या हम देख सकते हैं।
जी। जी।
उसके बाद इसमें क्या होता है कि ग्रेविटी देखनी है आपने, सीरियस कितना है ऑफेंस, क्या आप रिटन अपॉलोजी से चल जाएगा।
जी।
अगर जो खुद ही कंप्लेनेंट है वो कहता है ठीक है मैंने माफ़ कर दिया, इसने माफ़ी मांग ली, it's okay.
जी। Ji.
So these are the these are very gravities of this legislation कि आपने इसको मेयरली ये नहीं सोचना कि हैरेसमेंट हुई है, loss of mental peace and agony to her, given compensation, to be given medical expenses, to be given in whole.
Yes.
आप देखें कि एक ऐसी लेजिस्लेशन है जिससे एक औरत को सहारा देना है, क्या वो फिनेंशियल हो, क्या वो लीगल हो, कि आप जब तक देखें ये क्यों लेजिस्लेशंस बनाई जाती हैं, सो that alike abusers दस बार सोचें।
जी।
जबकि मैं तो अब देख रही हूँ कि बढ़ते जा रहे हैं क्राइम्स, इन क्राइम्स की तो रिपोर्टिंग बहुत कम है।
जी।
यूजुअली जब एक औरत दूसरी औरत के पास जाती है और बोलती है मेरे से ऐसा हुआ, तो उसको वो बोलती है कि हाँ प्लीज़ मत बोलो, अपने आप में ही कर लो।
जी। जी।
बट I से जहाँ बहुत ज़्यादा हो, आपने देखा कैसे रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के खिलाफ हमारे जंतर मंतर पर हमारे ओलंपियंस बैठे थे और उन्होंने अंजाम लाया।
जी हाँ। जी।
तो आप इन लेजिस्लेशंस का सही यूज़ करें तो then you can see wonders.
जी, सुप्रिया जी, हमारे अनुरोध पर आप अपने बिजी शेड्यूल से टाइम निकाल कर आई और ढेर सारी जानकारी हमारे श्रोताओं के साथ साझा की।
Thank you, शुक्रिया।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।